हिंदु परंपरा के अंदर ये नवृत्री जो प्रसंग हैं ये तो देवी मा की उपासना के लिए थे नवृत्री पवित्रतम रात्रियां कही जाती है। ये आसो जो चेत्र महीने में आती है ये साधना के लिए मंत्र साधनाओं के लिए ब्रह्मचरिय के लिए सत्तो को प्रप्त करने के लिए इश्टकी सिद्धी के लिए अंतरतम की सक्टियों को जगाने के लिए कुछ अच्छा हासिल करने के लिए होती है समझदार हिंदू और समझदार जैन सावक शाविका और समझदार हिंदू और समझदार जैन साधू संथ इन दिनों में साधना में बैठते हैं मौन रहते हैं ब्रह्मचरिय का परिपालन करते हैं और आगे बढ़ करके सक्टियों को साधते हैं उस दमाने में देवी माता की आरती करना, गटस्तापना करना, देवी माता को रिजाना और पुरुष एक तरब, महिला एक तरब, महिला महिलाओं की जगह में, पुरुष पुरुष की जगह में और इस प्रकार नौरते रखते, नवरात्री पालते, खान पान का ध्यान रखते, उन दिनों में कोई शराब नहीं पीता, गुटके नहीं खाता, चाय तक नहीं पीता, वेसन नहीं करता, अलग-अलग शयन करते, पति-पत्नी अलग-अलग रहते, ब्रमचरी की साधना करते, स सक्ति संपन्न बन सकें उनके आश्रिवाद अपने जिंदगी में फल सकें गरबे गई फिर डिसको आया नाना प्रकार के धूने आई नाना प्रकार के गायक आए कई कंपनियां कई संसाइं इसमें कुदी कई सारे लोगों ने धन कमाना शुरू किया छोटे बड़े ये को रिजाना मत्रसक्तियों को प्रेरित करना ये सब एक तरफ रहे गया आज डांड ये खेलने वालों में से किसको पता है कि साधना क्या है ब्रह्मचरिय क्या है ये क्यों है नवरात्री इसका हेतु क्या था इसका रीजन क्या था ये क्यों खेलनी चाहिए या नहीं खेलनी के बाद में जितने गर्भपात होते हैं उतने गर्भपात बागी के ग्यारा महीने में नहीं होते हैं तो यह वेविचार नहीं है तो क्या है यह दुराचार नहीं है तो क्या है यह जीवन की ब्रश्टता नहीं है तो क्या है इस बात पर मैं कुछ वर्सों पहले बोला था गनपती अगर हिंदु धर्म के देवता है और गनपती के मौसव अगर मनाए जाते हैं या उनका आराधन अगर किया जाता है तो उसमें कई जुआ नहीं खेलेना चाहिए शराब नहीं पीनी चाहिए गनपती के नाम परतमा से नहीं करने चाहिए लड़कियों के साथ में हेसिशतकिती का विनास होगा उसलमानों एक धर्म परमपराओं को संभालाखे इसाइयों ने प्रु अप्रपराओं को संभालाखे उनके जो होकेशन होते हैं वह दूसरों को इंटर्पियर करने नहीं एते वह उसमें गाल मेल करते हिंदू और जेञों को इस बारे में सावधानी रखनी आवशक है कल ऐसा ना हो जाए कि परिश्ण महापरव के दिन आए या राखातीज का दिन आए या कार्ति पुर्णियमा का दिन आए और कोई उसे किसी प्रतिष्टान के नाम पर प्रोजेक्ट कर ले कि चलो अब मौस्तह को इस प्रकार मनाएंगे उस प्रकार मनाएंगे तो 25 साल-50 साल के बाद में ऐसा हो सकता है कि हमारे ओली की आराधना या हमारे पजुसतन महापरव की आराधना का रूप रंग बदल जाए जैसे मैंने नहीं कहा था कि मात्र संगीतकारों को बुला करके हम नौ दिन की भक्ती रख लें सुबे भी भक्ती, रात को भी भक्ती, ठीक है और इस प्रकार पजुस्तन आगे बर जाएं और अच्छी खासी संक्या के अंदर वे आदुनिक संगीतकार, आदुनिक धुनों पर बहुत गाएं और नौ जवान लड़के लड़कियों को मज़ा आजाएं सब वहीं पर जाएं तो दस साल, पंदरा साल तक अगर ऐसा चले तो आज एक ने किया, कल दूसरा करेगा, पर सुंतीसरा करेगा अदर चौता करेगा, दीरी दीरे साध्यों के वैख्यान में कोई नहीं जाएगा पजुस्तन महाबरक के प्रवचन एक तरफ रह जाएंगे कल्प सुतर जी हवाँ खाते रह जाएंगे और परिशन का रूप बदल जाएगा ये नहीं हो सकता ये नहीं किया जाना चाहिए मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरी जिन्दिकी तो बहुत छोटी है मैं तो कल दुनिया से चला जाओंगा लेकिन भगवान के सासन की परंपराएं नहीं मरनी चाहिए हमें उन्हें जिलानी होगी हमारे बच्चों को ये पता नहीं उनको तो क्या है नाचना, गाना, कूदना, घुमना, फिरना अच्छा लगता है उन्हें सामाईक परतिकबर नाच्छे लगे बिना पंकों के रहना उन्हें नाच्छा लगे लेकिन जरूरी ये है पजुसन महापरवकी पुरी पक्रिया उसकी साधना की सारी विवस्ता समझी जानी चाहिए और इसलिए हर बाबत के अंदर सावधानी आवशक है